और कंपनी कह रही है कि ये काम करो, अगर उस ट्रेड से आप नहीं हैं तो काम मत कीजिए, भले बेशक से आप गाँव आ जाइए। आज मैं आज मैं खुद दूसरे किसी पर निर्भर हूँ। ये मैं बात कह रहा हूँ कि मुझे गोपालगंज भी जाना पड़ता है, किसी भी एक टॉयलेट भी करना है, पॉइंट भी करना पड़ता है, वो अपना दुख किसी से क्यों कहेंगे?
जी जी।
लेकिन आप लोग हैं कि आप लोग खुद संभल जाइए, क्योंकि इसीलिए बोल रहे हैं बिहार सरकार भी यार रोज़गार लाए अपने।
जी बिल्कुल।
बिहार में या गोपालगंज में आदमी नहीं जाएगा इतना।
बिल्कुल बिल्कुल।
वो आईसीयू में भर्ती थे। उसके बाद चार महीना एस में भर्ती थे ऊपर। बारी बारी से करके उंगली एक एक काटे डॉक्टर, उसके बाद हाथ काट दिए। चला।
दो घंटा बाद पता चला।
हाँ इनका फ़ोन भी गुम हो गया था तो मैं फ़ोन कर रही थी, नहीं लग रहा था।
अच्छा।
तो इसीलिए मेरे को दो घंटा बाद पता चला। छः बजे करीब में हुआ था, नौ बजे मेरे को पता चला रात को।
अच्छा।
तब मैं गई भगा भगी हॉस्पिटल में तो ये वहाँ भर्ती।
आइए और जो भी बाहर में वेल्डर फिटर का रिगर का जो काम कर रहे हैं ना यहाँ यहाँ पे थोड़ा दिखाइएगा। देख रहे हैं ना इस वीडियो को जो भी ऐसे काम कर रहे हैं बाहर में जा करके इंजीनियर के कहने पे वहाँ पे साइट सुपरवाइजर के कहने पे जो आपका ट्रेड है जो आप काम जानते हैं वही कीजिए। दूसरा कोई काम अगर बोले तो मत कीजिए आप घर आ जाइए कहीं और फिर जाइएगा लेकिन ऐसे मत कीजिए जीवन दाव पे लगा के कोई काम नहीं करना। मेरा नाम पंकज कुमार भारती है और आप देखना शुरू कर चुके हैं GGN-EKSACH. आज मैं गोपालगंज ज़िले के नवादा गांव में मौजूद हूं और मेरे साथ जो है एक पीड़ित परिवार है, दोनों पति पत्नी हैं। और ये वीडियो शुरू करने से पहले, इन लोगों से बातचीत करने से पहले एक चीज़ मैं बता दूं कि गुजरात को दिखा करके और बिहार को बर्बाद क्यों कर रहे हैं। हमेशा जब इलेक्शन आता है, चुनाव आता है, अभी 2024 में जो है चुनाव होगा फिर से लोकसभा का, और गुजरात मॉडल जो है पूरे देश में बताया जाएगा कि गुजरात मॉडल को प्रस्तुत किया जाएगा। लेकिन हम बिहारियों का क्या होगा? हम बिहारी क्या दू, सिर्फ दूसरे स्टेट में जाएंगे, अपना खून पसीना झोंक देंगे, वहाँ की तरक्की में हम अपना योगदान देंगे? और कहा जाता है कि बिहारी जो है लेबोरियस होता है, तो सिर्फ ये कहने मात्र भर है। क्या हम बिहार के लोगों का इतना हक नहीं है कि हमारे हमारे यहाँ इंडस्ट्री आए, हमारे यहाँ कंपनियाँ आए, वहाँ पे हमें रोजी रोजगार मिले, ताकि हम किसी अन्य शहर अन्य राज्य में न जाएं। आज स्थिति यह है कि भाई साहब दिल्ली में रहा करते थे, वहाँ पे सुप्रीम फैब्रिकेशन इंजीनियरिंग नाम का एक छोटा सा कंपनी था, उसमें भाई साहब काम करते थे। और वहाँ पे देखिए इनका जो दायां हाथ होता है ना, इसी से हम लिखना पढ़ना खाना पीना सब कुछ इस दाहिने हाथ से करते हैं। और बिजली का एक झटका जो है इनका हाथ जो है छीन लिया। इनसे तमाम जानकारी लेंगे कि कैसे घटना हुआ, पत्नी भी इनकी साथ में थी। क्या नाम हुआ आपका भैया?
मिथिलेश कुमार शर्मा सर।
ये कब की घटना है?
ये सर ये इसी 2022 की घटना है, नौवा महीना में छब्बीस तारीख को, जब फर्स्ट दशहरा चढ़ा उसी दिन लगा।
अच्छा,
सुबह शाम को यही पाँच साढ़े पाँच बजे की बात है।
आप करते क्या थे वहाँ?
और मैं वेल्डर का काम करता था और जैसे वेल्डर का काम करता है तो मेरे को कंपनी मालिक ने धमकाया, बोला कि आप रिगर का काम करो, गाड़ी लोडिंग कराओ, नहीं तो आपको नौकरी से निकाल देंगे। तो हम खैर ठहरे बिहारी, बिहार से जाकर प्रदेश में किसी भी बाल बच्चे या घर को आर्थिक मतलब सुरक्षा करने के लिए या घर को बनाने के लिए आदमी जाते हैं।
जी जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो हम लोग ऐसे करके गए बाहर कमाने के लिए। तो हम सोचे कि मान लो कि नहीं काम करेंगे तो आज हमको निकाल देगा तो कल से हमको दर दर का ठोकरें खाने पड़ेंगे।
जी जी जी।
जी तो प्रदेश में इसी बात से हमने उनका बात मान लिया।
मतलब आप वेल्डर थे, कहा गया रिगर का काम करने के लिए, तो आ, रिगर के बारे में जानकारी थी आपको?
जी। नहीं नहीं, रिगर के बारे में मुझे नहीं जानकारी थी, क्योंकि जब मैं वेल्डर हूँ तो वेल्डर का ही मुझे जानकारी थी।
जी।
आज मैं रिगर का काम नहीं किया होता तो शायद मेरा परिवार और मेरे घर वाले मेरे ऊपर निर्भर थे। आज मेरा हाथ दाहिना हाथ चले जाने के कारण मेरे ऊपर, मैं खुद सबके ऊपर मैं निर्भर हो गया। अभी
आपने तो मना कर सकते थे ना, लेकिन डर के वजह से आपने मना नहीं किया।
नहीं जी, इसलिए कि मान लीजिए कि किसी भी घर से बाहर जाने पे या काम करने पे, घर पे पैसा भेजने पे सुखी परिवार रहेगा। और गोपालगंज जानते हैं कि बाढ़ित परिवार है, सबसे बड़ा इलाका सबसे ज़्यादा गोपालगंज में ही आता है।
जी बिल्कुल। जी।
तो इसीलिए हम लोगों ने उनका बात मानकर काम किया और उसके कारण जैसे क्रेन वाले ने, हाइड्रा ने मेरे को सटा दिया, माल सही थे प्लेट।
मतलब वो इरेक्शन कर रहा था, ऊपर माल उठा रहा था और वो ले जाके ऊपर करंट था उसमें, उसमें टच कर दिया।
हाँ जी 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 एक जी वहाँ टच कर दिया। उसके बाद से मेरा हाथ जल गया, फिर मैंने बेहोश हो गया।
जी।
उसके बाद से मेरे को होश नहीं था। फिर मेरे को कंपनी वाले में जो भी वर्कर थे वहाँ के, बिहारी ही थे और यूपी वाले, उन लोगों ने मेरे को ले जाकर भर्ती मतलब उठाकर ले गया। तो फिर मतलब कंपनी वाले ने मेरे को ले जाकर सिर्फ भर्ती कर दिया एक जगह।
जी जी।
वहाँ से फिर मेरे को वो बोल दिया कि मेरे बस का नहीं है, आप यहाँ से ले जाओ। उन्होंने मेरे को तुरंत रेफ़र कर दिया और उसने मेरे को दूसरे अस्पताल में ले जाकर एसआई के थ्रू भर्ती कर दिया।
अच्छा, एक बार यहाँ पे दिखाइए, और जो भी बाहर में वेल्डर फिटर का, रिगर का जो काम कर रहे हैं ना, यहाँ, यहाँ पे थोड़ा दिखाइएगा, ये देख लीजिए। अगर आप जिस काम में आपने तालीम हासिल की है, इल्म हासिल की है, वो छोड़ के कोई भी दबाव दे आपको नहीं करना है तो अंजाम बहुत बुरा हो सकता है। अगर आप यही ना डर रहता है कि हमको नौकरी से निकाल दिया, हम दो पैसा नहीं कमा पाएंगे, हम अपना परिवार नहीं चला पाएंगे, लेकिन अगर आपको ऐसा हो जाए आपके साथ, जैसे भाई साहब के साथ हुई है, तब आ, आपके परिवार को कौन देखेगा? दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये कमाने के लिए आप जीवन दांव पे लगा देते हैं। जब आप नहीं रहेंगे तब उस परिवार की स्थिति क्या होगी, ये भाई साहब का जो स्थिति है देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो कंपनी ने आपको पैसा वैसा कुछ दिया, आर्थिक मदद किया?
नहीं, कुछ ऐसी मदद नहीं किया। जैसे हम लोग का एसआई करता था उसी में ले जाकर भर्ती कर दिया कंपनी ने, और बोला, धमकाया हम लोगों को भी बहुत ऐसे बात मेरा मेरे घर वाले को भी बोला कि तुम केस मत करना, नहीं तो हम अब तुम्हारे साथ उनको कुछ भी करवा देंगे। तो मेरी घरवाली रही देहात की लड़की, उन्होंने नहीं कुछ किया ऐसा केस वेस। और उन्होंने फिर बाद में बोला कि देंगे, और जब हम ठीक हो गए बोले कि सर हमारा कम से कम हमको भी नौकरी दे दीजिए, हमारे घर वाले किसी को भी मान लीजिए कि किसी का हाथ बाएँ धरे हैं तो उसका कैसे हम गुजारा आजर बसर कर सकें।
जी बिल्कुल। हम्म हम्म। जी जी
तो उन्होंने बोला कि नहीं कुछ नहीं देंगे, जाओ जो करना है कर लेना, और धमका उमका कर हमको बोल दिए। तो हम भाई बिहार के रहने वाले, अब बताइए परदेश में जाकर आदमी क्या करेगा, किसके सहारे रहेगा आदमी।
जी। बिल्कुल।
इसलिए यहाँ की सरकार भी बहुत गए, नहीं हुआ कुछ, तो हम वापस अपने बिहार आ गए वहाँ से। तो वहाँ करीबन हम तीन चार महीने तक भर्ती रहे अस्पताल में ही। जैसे मेरा पाँव दोनों जल गया था और हाथ भी जल गया था पूरा सर, उसके कारण।
मतलब आप बच गए यही शुक्र है भगवान।
जी जी बच गए। चार दिन बाद मेरे को होश आया था ये बस। इसीलिए हम जिसको भी बाहर में परदेश में है उन सभी भाइयों से कहता हूँ, कोई भी किसी भी कंपनी में काम करे और कंपनी कह रही है कि ये काम करो, अगर उस ट्रेड से आप नहीं हैं तो काम मत कीजिए, भले बेशक से आप गाँव आ जाइए। आज मैं आज मैं खुद दूसरे किसी पर निर्भर हूँ। ये मैं बात कह रहा हूँ कि मुझे गोपालगंज भी जाना पड़ता है, किसी भी एक टॉयलेट भी करना है, पैंट भी करना पड़ता है, और अपना दुख किसी से क्यों कहेंगे।
जी जी।
लेकिन आप लोग हैं कि आप लोग खुद संभल जाइए, क्योंकि इसीलिए बोल रहे हैं बिहार सरकार भी यार रोज़गार लाए अपने बिहार में या गोपालगंज में आदमी नहीं जाएगा इतना।
जी बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
इसीलिए सर अब बाकी अब अब नहीं, कहीं से आर्थिक मदद नहीं मिली, बस बाकी कुछ गाँव वाले ने दिए थे हम ऐसे नहीं।
मतलब कहीं से कोई आर्थिक मदद नहीं मिली। ये भाई साहब रोने लगे बोलते बोलते। आप लोग को एक चीज़ मैं बता दूं कि आप लोग जो भी देख रहे हैं ना इस वीडियो को, जो भी ऐसे काम कर रहे हैं बाहर में जा कर के, इंजीनियर के कहने पे, वहाँ पे साइट सुपरवाइज़र के कहने पे, जो आपका ट्रेड है, जो आप काम जानते हैं वही कीजिए। दूसरा कोई काम अगर बोले तो मत कीजिए, आप घर आ जाइए, कहीं और फिर जाइएगा, लेकिन ऐसे मत कीजिए, जीवन दाव पे लगा के कोई काम नहीं करना है। और जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं भाई साहब जो है लाचार पड़े हुए हैं, अगर आपको लगता है कि मदद करना चाहिए तो आप लोग इनके फ़ोन पे, गूगल पे पे कुछ भी आर्थिक जो है सहयोग कर सकते हैं। अभी शादी एक साल हुई लगभग इनकी, एक साल पहले शादी हुई थी। इनकी पत्नी जो है वहाँ पे साथ में थी। क्या नाम है आपका?
पुतुल शर्मा।
आप जब ये एक्सीडेंट हुआ इनका वहाँ पे थी आप दिल्ली में ही थी?
जी मैं साथ में ही थी इनके।
कि तो बहुत कष्ट होता होगा इनको खाने पीने कोई भी काम में।
सर बहुत तकलीफ़ होता था। पैर भी नहीं चलता था, हाथ भी नहीं चलता था, ये भी हाथ नहीं उठता था। कंपनी वाले ने कुछ नहीं किया सर, आते थे।
कितना दिन आपने सेवा की इनकी?
सर पूरे चार महीना हॉस्पिटल में रहे।
चार महीना पूरे हॉस्पिटल में रही हैं आप।
हाँ सर, पाँच दिन तो आईसीयू में भर्ती थे। उसके बाद चार महीना एसआई में भर्ती थे ऊपर।
बारी बारी से करके उंगली एक एक काटे डॉक्टर, उसके बाद हाथ काट दिए।
तो ये देखिए, ये जो कहा जाता है एक पति पत्नी का जो रिश्ता होता है, सात फेरों के सातों वचन निभाने का बंधन होता है, जिसमें दोनों बंधते हैं पति और पत्नी। ये जो उन्होंने अपने धर्म का पालन किया आपने।
हाँ सर।
अभी आगे क्या आप इनको छोड़ के जाने वाली नहीं है ना?
नहीं सर, मैं क्यों छोड़ के जाऊंगी इनको, कहाँ जाऊंगी छोड़ के? नहीं जाऊंगी।
नहीं, ऐसा ऐसा देखा जाता है समाज में, अगर हस्बैंड को कुछ हो जाता है तो पत्नी अक्सर छोड़ के चली जाती हैं।
नहीं सर, मैं कभी छोड़ के नहीं जाऊंगी।
छोड़ के नहीं जाएंगी, जो कदम से कदम मिलाकर इनका साथ देना है।
हाँ सर, साथ देना है।
कहाँ आपका मायके कहाँ है?
कल्याणपुर,
कल्याणपुर किस ज़िले में पड़ता है?
गोपालगंज।
गोपालगंज ज़िले में ही पड़ता है। तो जब आपको ये मालूम हुआ होगा ये एक्सीडेंट हुआ तो काफ़ी आप के ना मायके वाले
हाँ सर, मेरे को दो घंटा बाद पता चला।
दो घंटा बाद पता चला।
हाँ, इनका फ़ोन भी गुम हो गया था तो मैं फ़ोन कर रही थी, नहीं लग रहा था, तो इसीलिए मेरे को दो घंटा बाद पता चला।
अच्छा।
छः बजे करीब में हुआ था, नौ बजे मेरे को पता चला रात को।
अच्छा।
तब मैं गई भगा भगी हॉस्पिटल में, तो ये वहाँ भर्ती थे छत पे।
जी। अच्छा, माता पिता आपके जो हैं जब मालूम हुआ तो कुछ बोल रहे थे?
हाँ, वो भी आए थे वहीं पे देखने के लिए, मेरे मम्मी पापा दोनों जन आए थे, मेरे भाई आया था एक, वहीं पे सब लोग आए थे देखने के लिए, यहाँ से भी गए थे।
जी। जी। जी जी।
हाँ।
को क्या कुछ कुछ मदद की है वो लोग?
हाँ, वो लोग भी मदद किए कुछ, सब रिश्तेदार मदद किए हैं, बस कंपनी वाला ही कुछ नहीं दिया है।
अब तो अभी माता पिता क्या कुछ बोलते नहीं ना है कि तुम्हारे हस्बैंड को ऐसा हो गया, ऐसा कुछ ऐसा
नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं, नहीं ऐसा कुछ नहीं बोलते हैं।
मतलब आपको एकदम साथ देना है इनका।
हाँ, देना है सर।